Hello friends, Somya's kitchen में आपका स्वागत है। आजकल सर्दियां पड़ रही हैं और सर्दियों में ना सादा खाना बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता, रोटी वगैरह थोड़ी कम ही अच्छी लगती है। तो इसके लिए आज मैंने बनाए हैं लच्छा पराठा और दम आलू, वो भी बहुत ही tasty बने हैं, दम आलू भी और लच्छा पराठा पालक वाला बनाया है। ये मैंने आलू को, कच्चे आलू हैं ये, इनको कट कर लिया है इस तरीके से। आप जितने बड़े बड़े पीस चाहते हैं उतने बड़े बड़े कट कर लें। और मैं इनको बिना तले बना रही हूँ, तलूँगी नहीं, आप चाहें तो तल करके भी बना सकते हैं। और one pot recipe है, एक ही कुकर के अंदर आप इसको बना सकते हैं, अलग से इसमें कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। तो एक मतलब कढ़ाई में पहले तलना है फिर भूनना है, वो सब नहीं करना है। बिल्कुल एक कुकर में बस सब्जियां भी डालेंगे, मतलब टमाटर वगैरह को डालेंगे और फिर आलू डालेंगे और आलू बन करके तैयार हो जाएंगे। बहुत ही tasty बनेंगे, वो भी बिना प्याज के। अगर आप प्याज डालना चाहते हैं तो जब टमाटर को भूनते हैं उससे पहले प्याज को भून लें, लहसुन को भून लें। bina pyaz के दम आलू बनाने के लिए मैंने ये काजू और जो खरबूजे की मिगी होती है उनको भिगो करके रख दिया था। करीब two tablespoon two tablespoon दोनों चीज़ों को पंद्रह बीस मिनट के लिए भिगो देते हैं तो पिस बहुत अच्छी तरीके से जाता है। अब इसको धो भी लिया था एक दो पानी से। अब काजू को और मिगी को एक मिक्सी के जार में डाल देंगे। अब इसी में मैं डाल दे रही हूँ हरी मिर्च, जितना आपको स्पाइसी करना है दम आलू, और थोड़ी सी अदरक डाल रही हूँ। वन इंच के टुकड़े हैं, मतलब छोटे छोटे पीस कटे हुए हैं, तो टोटल वन इंच का टुकड़ा होगा इतना अंदाजे से। अब थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके जितना ज़रूरत होगा उतना पानी डाल करके एकदम महीन पेस्ट बना लेंगे। ये देखिए एकदम महीन पेस्ट बन करके तैयार हो गया है, आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छा पेस्ट बना है। और ये मैंने प्यूरी जमा करके रखी थी, इसकी रेसिपी आप मेरे चैनल पर देख सकते हैं। और ये लिया है आधा कप दही। दही को अच्छी तरीके से फेंट लेंगे। गैस पर एक कढ़ाई रखी है मैंने, एक कुकर रखा है सॉरी। अब इसमें डालेंगे घी और ऑयल, दोनों चीज़ों को बराबर की क्वांटिटी में डाला है। जैसे घी ऑयल गर्म हो जाएगा जीरा डालेंगे, हल्दी पाउडर डालेंगे और लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। हल्का सा भून लेंगे, जलाना नहीं है मिर्च को। अब इसमें टमाटर का जो प्यूरी है वो डाल दे रही हूँ। हाफ कप के करीब टमाटर प्यूरी है, इसको इस तरीके से मैंने डाल दिया है। भून लेंगे हल्का सा, क्योंकि प्यूरी भुनी हुई है तो ज़्यादा देर नहीं लगती है। इसमें दही डाल दिया है। दही को फटाफट चलाते हुए पकाना है, नहीं तो दही फट जाता है कभी-कभी। जैसे दही पकेगा इसमें डाल देंगे धनिया पाउडर। ये केवल धनिया पाउडर डाला है, आप देख सकते हैं। अब जब दही ने भी घी छोड़ दिया है, अब इसमें डाल देंगे पेस्ट, जो काजू पेस्ट बनाया था। अपने अंदाजे से डाल दें, मैं पूरा डाल दे रही हूँ। अगर आपको ज़्यादा लगता है तो आप थोड़ा कम डालें। अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे पेस्ट को। मिक्सी के जार में थोड़ा सा पेस्ट चिपका रह गया था, उसमें पानी डाल करके उसको अच्छी तरीके से मिक्स करके कुकर में डाल दिया है। अब नमक डालेंगे, जैसे ही उसमें उबाल आ जाएगा पेस्ट में।
अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे नमक को, थोड़ा पानी और डाल दिया है। ग्रेवी आप अपने हिसाब से कर सकते हैं, जितनी गाढ़ी है जितनी पतली है। अब इसमें आलू डाल दे रही हूँ। ये तीन आलू हैं मीडियम साइज़ के, काट करके डाल दिए हैं। अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे, कुकर का ढक्कन लगा देंगे और एक या दो सीटी ले लेंगे, जिससे कि आलू जो है वो गल जाए। लच्छा पराठा बनाने के लिए मैंने ये पालक लिया है। पालक को हल्का सा कट कर लेंगे, जिससे कि उबालने में आसानी हो, फटाफट उबल जाए, ज़्यादा देर ना लगे। अच्छी तरीके से धो करके और देख सकते हैं आप कट कर लिया। ये दो कप के करीब पालक है। पालक को कढ़ाई में डाल दिया, ज़रा सा पानी डालेंगे, बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालना है, वन फोर्थ कप के करीब पानी डाला है और करीब वन फोर्थ टी स्पून के करीब ही चीनी डाली है। अच्छी तरीके से मिक्स करके उबलने देंगे। अब आप देख सकते हैं कुकर में दो सीटी आ गई हैं, गैस को बंद कर देंगे और पालक को एक बार पलट देंगे। देख सकते हैं कितना पटक करके कम हो जाता है। अब पालक उबल गया है, अच्छी तरीके से ढक करके पका लेंगे। देख सकते हैं कलर बिल्कुल भी चेंज नहीं हुआ है। अब जो पालक है उसको मिक्सी के जार में ट्रांसफ़र कर देंगे और ठंडा हो जाएगा तब इसको पीसेंगे। तो मैं क्या करती हूँ कि मिक्सी के जार को फ्रीज़र में रख देती हूँ, जिससे कि पालक जल्दी ठंडा हो जाए। और ये देखिए कुकर में से प्रेशर निकल गया है और आलूओं को अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे और कट करके देख लेंगे कि आलू उबले हैं या नहीं। बहुत ही आसानी से कट हो रहा है आलू, यानी कि आलू बन करके तैयार हैं। अब इसमें थोड़ा सा गरम मसाला डालेंगे, थोड़ी सी कसूरी मेथी डालेंगे, थोड़ी सी चीनी डाली है हाफ टी स्पून के करीब। अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे। मिक्स करने के बाद गैस को ऑन कर देंगे और इसमें जो ग्रेवी है वो अगर आपको थिक लगती है तो आप इसमें थोड़ा सा पानी और डाल सकते हैं। अब मैं इसमें वन फोर्थ कप के करीब जो दूध के ऊपर मलाई निकलती है ना वो डाल रही हूँ। आप चाहे तो फ्रेश क्रीम भी डाल सकते हैं और बहुत ही tasty बनते हैं। आप एक बार ज़रूर बना करके देखें इस तरीके से दम आलू को। अब दम आलू को करीब चार से पाँच मिनट तक बिल्कुल स्लो हीट पर पकने देंगे। और पालक भी ठंडा हो चुका है, फटाफट ठंडा हो गया था तो अब पीस लेंगे पालक को, पालक की प्यूरी बना लेंगे। ये देखिए पालक की प्यूरी बन करके तैयार है। अब आटा लिया है ये मैंने, दो से ढाई कप के करीब आटा है। आटा में प्यूरी को डाल देंगे, नमक डाला है और जितना पानी हो ज़रूरत होगी उतना पानी डाल करके आटे को, जैसे नॉर्मल आटा होता है ना सेम उसी तरीके से पराठे के लिए आटे को मल लेंगे, मार लेंगे मतलब। और इसमें ना मैंने कोई ऑयल घी कुछ भी नहीं डाला है। अच्छी तरीके से मल मल करके आटे को मल लेंगे। आटा अच्छी तरीके से मला हुआ होगा तो पराठे बहुत ही अच्छे बनते हैं, एकदम सॉफ्ट बनते हैं। अगर आटा अच्छी तरीके से नहीं मड़ा हुआ होता है ना तो पराठे जो होते हैं वो थोड़े से कड़क से हो जाते हैं, सॉफ्ट नहीं बनते। अब आटे को ढक करके रख देंगे दस से पंद्रह मिनट के लिए। ये देखिए।
सब्जी थी वो उसमें उबाल आ गया है और थोड़ा सा हरा धनिया डालेंगे। ये देखिए कितने अच्छे दम आलू बन कर के तैयार हो गए हैं। और ये देखिए ग्रेवी बिल्कुल थिक है, अगर आप पतला करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। दम आलू बन कर के तैयार हैं। अब आटे को भी रखे हुए करीब 10 मिनट हो गए हैं। अब एक लोई लेंगे, थोड़े बड़े साइज़ की लेंगे जो नॉर्मल पराठा बनाते हैं उससे, और बेल करके उसके ऊपर थोड़ा सा घी लगाएंगे, थोड़ी सी मैदा डालेंगे और इस तरीके से फ़ैन बनाते हैं ना, इस तरीके से रोल कर लेंगे। और रोल करने के बाद इसको पूरा रोल कर देंगे थोड़ा इस तरीके से खींचते हुए, ये देख सकते हैं आप। और इससे लच्छा पराठा बहुत ही अच्छा बनता है, लच्छे बहुत अच्छे आते हैं। आप चाहें तो इस तरीके से लच्छा पराठा बना सकते हैं और आप चाहें तो ये दूसरी तरीके से भी लच्छा पराठा बना सकते हैं। सेम तरीके से बेल करके घी लगा करके उसके ऊपर मैदा डाल करके इस तरीके से कट कर लें एक तरफ से थोड़ा सा और पूरा रोल कर दें पराठे को। ये देखिए इस तरीके से पूरा रोल कर देंगे और फिर रोल करने के बाद इसको इस तरीके से दबा देंगे। ये देखिए ये दबा करके इस तरीके से भी आप लच्छा पराठा बना सकते हैं। लेकिन मुझे सबसे अच्छा लच्छा पराठा फ़ैन बना करके फिर बनाने में अच्छा लगता है, सरल भी लगता है और लच्छे भी बहुत अच्छे आते हैं इसके। अगर आपको बहुत अच्छे ज़्यादा ही लच्छे लाने तो आप पराठे की लोई मतलब लच्छा बना पराठे की लोई बना बना करके आधे घंटे के लिए फ्रिज में रख दें तो बहुत ही अच्छा लच्छा बन करके आता है। अब पराठे को बेल लेंगे। मैंने बिल्कुल पतला ही बेला है, बहुत ज़्यादा मोटा नहीं बेला है लच्छा पराठा। एक तरफ से तच जाएगा पलट देंगे और फिर दूसरी तरफ से जब तच जाएगा तब घी डाल करके पराठे को सेक लेंगे। ये देख सकते हैं नॉर्मल पराठे से थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लगता है। ये देखिए पराठा सेक करके तैयार है। सेम तरीके से दूसरे पराठे को भी सेक लेंगे और ये दम आलू के संग बहुत अच्छा लगता है। और एक मतलब है सिंपल तरीके से खाना, लेकिन उसको थोड़ा सा नया ट्विस्ट दिया हुआ है। और ये दम आलू भी बन करके तैयार है, मैंने प्लेट में कर दिया है। दूसरा लच्छा पराठा दोनों तरफ से तच गया है। अब इसको भी घी डाल करके सेक लेंगे। और ये जो फ़ैन बना करके बनाया था ना, वो वाला लच्छा पराठा, ये देखिए इसके जो लच्छे होते हैं ना बहुत ही अच्छे आते हैं। मुझे यही वाला लच्छा पराठा बनाना पसंद है।
आपको मेरी रेसिपी कैसी लग रही है कमेंट ज़रूर करें और इसी तरह से नई रेसिपी देखने के लिए देखते रहिए Somya's Kitchen. बाय बाय, फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के संग।